अभी तक हमने क्या सीखा एकनॉमिक्स में अभी तक हमने सीखा एक सबसे जादूई चीज़ सीखी कि एकनॉमिक्स एक जो है सर्गिल का पार्ट है याद है अगर इंकम कम होगी अगर उसको तुम बार-बार रिवाइस करते रो उसको समझने कोशिश करो अक्सर तुमने देखा होगा मैंने आपसे कहा था कि जो देश होता है वो लोगों से बनता है लोगों से लोगों से बनता है और लोग अपनी भावनाओं से बनते हैं सबका प्रयास का मतलब होता है सबका प्रयास का मतलब हुआ कि एक कंट्री के रूप में याद होगा कि राष्ट को निर्मित करने के लिए लोगों का होना बहुत आवश्यक जो इसमें बात की गई थी सबका प्रयास जो वर्ड जोडा गया है आप इसको पॉलिटिकल पार्टी के रूप में मत देखिए यह स्टेटमेंट है कि सबका साथ सबका विकास डवलपमेंट यानी इकनॉमिक सेग्मेंट यानी डिस्टिबूशन होता है डिस्टिबूशन होता है कि जो भी सब्राष्ट के पास संसाधन है रिसोर्स अब समझ गए विकास का मतलब हुआ कि नाते आपका एक कर्तव है याद होगा जब मैंने सेलबस अनलेसिस की क्लास में कहा था कि कब तक हम सरकारों से मांगते रहेंगे गवर्मेंट भी सुन रही है प्रधान-मंत्री का भी हो सकता कोई आदमी ने मेरी क्लास जो है वो कर रखी हो तो कि जो है यहां क्लास में बोल से बात हुई थी राइट यह माझते हो अब तुमारे पसस्य का अप्लाइफ क्लियर है दूस्रा आपको मैंने जयाद होगा मैंने मेर् बताया था कि जो क्यान इक जो आयूँ से नाओ फेर इक्न्स है याद है मैंने आपको इसके बारे लिएखAC in आपिना कि आक्नामिक्ञ step by step लिखो अर्फिवस्ता की समझ अर्फिवस्ता की समझ step by step कदम दर्द कदम हम इसको समझते हैं कि अब इसके अंदर कुछ जटिल चुनौतियां हैं उसके बारे में भी हम बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं एकॉनमी का सबसे बड़ी समस्या क्या कि दो हमारे सामने दिकत हैं एक हमारे संसाधन सीमीत है और हमारी आउशकता है आपकी जो पूरी पढ़ाई है आपका जो कुरा कोश्चन पेपर इसी के बीच में रहता है रिसोर्स बहुत इंपोर्टेंट है जोगर्फी में आपको समझ में आ चुका है वैली अडिशन के लिए बहुत महात्पूनिस के बिना आप वैली अडिशन नहीं कर पाओगे आप फर्दर मुव्मेंट नहीं कर पाओगे दूसरा समस्या है कि हमें अपने जादस जादा इए अच्छा और बुरा नहीं है बुरा और बहुत बुरा है अफगानिस्तान के केस में जो हो रहा है बहुत वधित करने वाला हो सकता है कि कल को अगल टालीबान अपणा छेहरा बदलता है तो भारश सरकार को अपनी सुरक्षा बचाया रखने के लिए तालीबान से बात करनी पड़े क्योंकि भारत सरकार के लिए अफगानिस्तान में क्या हो रहा है यह उससे जादा महत्पूर्ण की कश्मीर में क्या हो सकता है पाकिस्तान को कितनी ताकत मिल सकती है तो कभी भी पाकिस्तान और तालिबान को एक साथ नहीं आने देना है तो कल हो सकता है भारत सरक तालिबान को जो है वो समर्थन भी देना शुरू करें या गुप चुप तरीके से डारेक्ट नहीं तो इन डारेक्ट तरीके से बातचीत की टेबल पर वो लोग आ जाएं क्योंकि हमारी राष्ट्री हित हमारे जो नाशनल इंट्रेस्ट है वो सर्वो पर ही है अब आज आते आती है तब आपको समझने बहुत मज़ा आएगा पहला वट्ट्यू प्रड्यूस उत्पादन करना क्या है वहाई कठिन सवाल है क्योंकि अब हम लोग कोर एकनामिक्स की तरफ जा रहे हैं अभी हमने वेलफेर एकनामिक्स पढ़ी जहां हम उसके अप्लाइट अब हम को र क्या उत्पादन करना है अब जैसे मैं तुमसे कहूं अब इसी क्लास में डिबेट होने यह बहुत डिबेटेबल टॉबिक है यह दिमाग घुमा देगा तुम्हारा तो मेरे साथ पूरी तरह से इन्वाल्व हो जाओ मॉल बनने चाहिए यह ज्यादा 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 बनने चाहिए यह ज्यादा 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 बनने चाहिए यह ज्यादा ज्यादा श्यादा शॉप्स राशन की दुकाने सस्ते राशन की दुकाने क्या होना चाहिए तुमारे सबसे अब यह कोई मत कहना दोनों प्ल कि दोनों वाले जितने चुप चाप रहे हैं ठीक है वो बिल्कुल चुप रहे हैं वो कमेंड ना करें क्योंकि वह एकनोमिक्स को समझती नहीं है ठीक है कि आपके संसाधन सीमित है बनाने को तो हम अभी तक 75 साल हो गया अभी तक स्कूल नहीं बना पाए पूरे अपने देश के विद्यारती के लिए क्योंकि यह नहीं है तुम्हारे पास ना यह चीज होनी चाहिए नाइंटी परसेंट लोग कह रहे हैं कि राशन की दुकाने होनी चाहिए बहुत बढ़ियां शाबश बहुत बढ़ियां यह एडिलिजम तुम्हें खा जाएगा अच्छा मुझे ब कि अमेरिका में राशन की दुकाने तो नहीं हैं सस्ती अमेरिका में तो मॉल्स हैं क्योंकि वहां लोग ताकतवर हैं और लोग जाकर जो हैं अपने लिए कहते हैं मुझे सरकार से फ्री में अनाज नहीं चाहिए मैं जाकर मॉल्स में अपने लिए सामान के मुझे बाजार तो मेरे पाप पर गैपिता है और तुम अगर अधिक से अधिक राशन की दुकाने खोल रहे हो मैंने इस से पहले तुम्हारी क्लास पहले अपने कान पे तमाचा मारो खीच के अपने अपको क्योंकि मैंने तुम्हें पढ़ाया था कि हमारी ग्वर्मेंट की सबसे बड़ी ग लोगों को अपने पेरों पे खड़ा होने के लायक नहीं बनाओगे तो जिन्दगी वार अप्राहिज बने रहेंगे तो जिन्हों ने इस एक तरफा बात की है वो पहले खीच के अपने आपको एक मारे तमाचा थीक है क्योंकि उनको सजा मिलनी चाहिए कि इतने अच्छे से पढ़ाया गया उसके बाद भी वह जो है डेफ्ट नहीं समझ पा रहे हैं खुद को सजा दो अब आ गये तुम मॉल्स पे ने चाहिए तो अगर तुम मॉल्स बना लोगे तो जो है इन्वार्मनेंट फरेंड ही बहुत अधिक बिजली एसी पानी इन सबको बरबाद कर रहे हैं और एक देश जहां पर बहुत बड़ी आबादी भूखी मर रही है वहां पर आप इतने जादा मॉल्स बना कर क्या करना चाह रहे हो आप केवल जो है वह कुछ जो सुविधा संपन्न लोगों को आप जो है वह हमारे पास हमेशा संसादनों कमी हुए आज भी मैंने आपको बताया था प्रधानमंत्री ग्रामीर सबक योजना का पैसा हम वर्डबैंक से मांग रहे हमें अपने गाओं को जोड़ने के लिए जो सबके चाहिए उसके लिए भी हम वर्डबैंक के पास जाकर पैसा मांग र रहा है राशन की दुकानों पर भूत को बढ़ा होगे तुम्हारे पार राशन है वहां पर रखने के लिए इंफ्रस्ट्रक्ट्चर है इतने लोगों को नौकरी पर रखने के लिए हैं दूसरा हाउट प्रडूस ठीक है अब किस तरह हाउट प्रकार सा उत्पादन हो हाउ प्रडूस कैसे उत्पादन हो मशीन से करें यह श्रमिक से माध्यम से करें चलो बताओ तुम्हारा दिमाग फार दूंगा मैं आज देखाना बहुत बढ़ियां जो यह टॉपिक है इतना एकॉनमी इजी होता तो फिर क्या बात थी देश अब तक कब तक आगे चला गया तो तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन हो रहा है ना ठीक है हाव टू प्रडूस कैसे उत्पादन करना है क्यापिटल और लेबर ज्यादा पूंची की मदद से यानी मशीनों की मदद से ज्यादा श्रमीकों की मदद से हां बताई वही है कई लोगों ने का लेबर चलो अब देख लेते हैं ठीक है लेबर जब लोग छोटे थे तो ब्रेड जैसे आज की डेट में 10-12 रुपए में लेकिन वो ब्रेड बड़ी महंगी हुआ करती थी सबके बस का नहीं था ब्रेड खा पाना पड़ी रियरली कभी जो है वो ब्रेड बटर मिल जाता था तो बड़ा लगजरी हमारे उसमें जब लोग छोटे स्कूल जाया करते थे तो बड़ी उसके उसमें मशीने नहीं थी बनाने वाली बहुत गिने चुने जब मेट्रोपॉलिटेंस में आया करती थी तो उसमें जो मैनुवल काम हुआ तो आज ही है तुम्हारे पास 10-12 रुपए का ब्रेड है अब तुम लेबर से जब काम कराओगे ठीक है लेबर से काम कराओगे तो कॉस्ट बढ़ जाए क्यो काने बंद कर दिया था तो अमालों वहीं 30 रुपए की ब्रेड मिल रही है तो क्या आप मेंसे कई लोग ब्रेड खाएंगे क्योंकि तीन गुना कीमत जादा चुका नहीं पड़ रही है तो अगर आप लेबर से प्रोडक्शन करते तो कॉस्ट बढ़ जाएगी और प्रॉस अगरेजियों के समय से ही सूती वा सुरुद्योग में बॉम्बे मिल्स दुनिया में पूरी अच्छाई हुई थी सारी कंडिशन पर बहुत फेवरेवल थी जानते वहां क्या हुआ वहां पर समाजबाद ने अपना पकड़ बनाया और बॉम्बे में सबसे बढ़ा पढ़ पॉम्बे के लोगों से पूरा उद्योग नस्ट हो गया खराब हो गया और यहां के कई लोग जो हमेशा के लिए बेरोजगार होते चले गए तो इस तरह से कई बार जो होता है वह प्रडक्शन कैसे करना है यह बड़ा इंपॉर्टेंट सेग्मेंट होता है तो बताइए अगर आप कैपिटल की तरफ चले जाते हर का मशीन करेगी तो जब मशीन यह काम करेगी तो लेबर हमारे पास इतनी बड़ी आवादी है उसको रोजगार कहां से दे पाएंगे अब बताइए क्या करेंगी एक तरफ इतनी बड़ी आवादी जिसको खाने के लिए चाहिए बिस्किट पता चला इतना लेट बन रहा है बिस्किट कम बन रहा है ठेर सारे लोग हैं महँगाई बढ़ जाएगी अब आप समझ मैंने डिमांड सप्लाइकर मेंस मैच करेंगी तो क्या होगा उसमें महँगाई हो जाएगी और मैंने आपको पढ़ाय भी था मंद्रेगा बताया था ना तो मंद्रेगा से आपने क्या गया इंकम बढ़ा दी गाओं की अब मात रातो रात सरकार ने क्या गया जिस साल मंद्रेगा लांच हुआ उसके चार-पास साल बाद महँगाई हमारी बहत तेज लांच हुई यह इस तरह के जो खाते में सीधे पैसा दिया जा आज 10 लीटर दूद जाता देना क्या जो भेंस जो है वो 10 लीटर दूद जाता देना शुरू कर देगी विकॉस दिमांड तो सड़नी इंक्रीज किया जा सकता है सप्लाई सड़नी इंक्रीज नहीं हो सकती है या वह आपने देखा बाजार में लोग पैसा लेके पहुच ग तुम्हें पॉल्ट्री फॉर्म्स बढ़ाने पड़ेंगे तुम्हें ज्यादा भेंसे खरीदने पड़ेंगी इंवेस्ट करना पड़ेगा तो सवाल यह है कि हाव तो प्रोड्यूस कैसे प्रोड्यूस करें विद रहल्प ऑफ कैपिटल और विद रहल्प अव लेबर दो कार हो जाएगी इसकी इंकम कम तो एकसिश्पेंडेटर कम तो सेव इंकम तो फिर तुम्हें पता है कहां कहाँ जाएगा तो चैलेंच ही तो समझा रहा है उटकृट्वक्स की तरफ जा रहा है ना हमें कूर्ठ इकनामिक सबढ़ने है तो महाल तो बनने दो तुम एप्सु है solution इसका लेकिन यह higher standard में नीतियायक पढ़ाता हूं मेंस में अपने concept में तब वहां पर इसको बताता हूं कि क्या करना है next one for whom to produce किसके लिए उत्पादन करना है किसके लिए गरीब आदमी के लिए या वो जो रोजगार पैदा करके business class दे रहा है उसके लिए हमारे उसको सूट बूट की सरकार बोलते हैं उसको चोर हमारे business class को चोर मानते हैं यहीं सबसे बड़ी वेडम मना है जबकि वह नौकरी प्रडूस कर रहा है सबस्यादा सरकार को टैक्स भी दे रहा है लेकिन हम पूरा आई गरीब है आई बिचारा है बिचारा लेकिन अगर वह भी निकरेंगे तो फिर हम सामाजी कल्याण DPSP में हमने कल्यानकारी राज्य बनने का सोचा मुसका भी भला निकर पाएंगे तो किसके लिए प्रडूस करें लिखो तो हम किसके लिए उत्पादन करें हमें तया करना कि उत्पादन खेत रात रात थोड़े नो वहीं बता रहें ना कि भैस की कनपटी पर तुम बंदूख रख दो बले सुन रही हम कट्टा दाग देंगे आज अगर दस लीटर दूद एक्सरा नहीं मिला डिमांड आई है तो क्या अगर एक भूरी डिर के अगर आज अगर देंगे अगर आज इक्सरा नहीं आया तो तो क्या होगा जादा उत्पादन के दिश्चा इस बीलाजिकल प्रोसेस ठीक है तो अब उसमें क्या होगा फोलूं टूद ब्रूस बिकास यह वालिम्टेट तुम सोच रहो कि जमीन अभी अचानक से खाद दे पादन बढ़ने लगा ठीक है तुम्हें निबान आने लगी अब अचानक से खेट से थोड़ने को होगा खेट कल बम से उड़ा दूंगा आज बीस कुंटल एक्स्टा जो गयों नहीं पैदा हुआ नहीं होगा दाट इस कैपसिर्टी इस अप्रोसेस तो आज तुम इतने अवेर हो तुम्हें पता कि डिमांड कहा हो रही चक्र में इंकम एक्स्पेंडेशर कंजप्शन और सप्लाई कॉन कर रहा है इंवेस्ट्मेंट प्रोडक्शन तो जब तक आप इंवेस्ट नहीं करोगे तब तक प्रोडेक्शन नहीं कर पाओगे अग कर दिया और इधर प्रोडेक्शन बढ़ानी अब जैसे अभी हमने सबस्याद इंटर्व में कोश्चन यहीं पूचा कि भारत में जीडीपी ग्रोथ कम हो रही है लेकिन संसेक्स बहुत तेजिए पचास जार क्रॉस कर गया ठीक है ज्यादा तर मेरे बोर्ड मेंबर्स ने बच्चों से पूचा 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 यह एकनामिक पराडॉक्स कैसे यह कुश्चन कई बार पूचा गया अलग-अलग स्ट्वेंट से कि आर्थिक पराडॉक्स कैसे संसेक्स आपका भागय चला जा रहा है आप खुछ सोचके देखिए उच्छाल पूच्छाल मारे जा इतने अच्छे जोमेटों को इतना बढ़िया उठा इधर जीडीपी निगेटिव जा रही यह कैसे हो रहा है वेट इसको कैसे तुम समझोगे यह बबल है यह पाराडॉक्स है क्या है अब गुलियन बूला कट्टा गया कट्टा एक चली देशी बंदूख होती है वहां प जब तक एक्जामपल कॉंसेप्टर बैच लोगे नहीं तब तक इस बनोगे लिए ऐसा कुछ नहीं है यह कमेंट बाजी अपने तक रखो क्वेस्टन है तुम्हारा दिमाग उसमें कुछ फंगस-फंगस हो सकता लगी हो तो सिंपल सा फंडा है कि this is a limited time period batch and we need to discuss a lot ठीक है we need to discuss lot of things तो इतनी चीजों को इस बैच में लेकर आएंगे तो फिर इतो महीनों चला जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी ना तो आपकी वह कमेंट जो है वह अपने तक ही रखे तो ज्यादा अच्छा कहने का मतलब यह है कि इत चीजों को concept बनाने में टेक्स लॉट ऑफ टाइम सिर्फ तीन question में तुम अभी तक किसी में भी सही जवाब नहीं दे पाए हो तेन हाउ टो डिस्टिबूट अगर हमने प्रडूस कर लिया तो डिस्टिबूट कैसे करेंगे ठीक है अगर हम मॉल बना लेते हैं तो राशन को अगर हमने एक सा अनाज प्रदा किया तो डिस्ट गृट वह तो ऑनो में तो डो एक शिवानो फेंगा गूम anome this is a no certain answer this is a debatable question this is a complexity there is a no such answer boy we answer absolute नहीं हो सकता अगर मैं इसका answer दूंगा तो मेरा पहला statement गळंत हो जाए का तो मेरा पहला statement गलत हो जाए कि there is a no choice between Good or Bad in the economics कि अर्थवेवस्ता में good ौर bet नहीं हो था अर्फ्योस्ता में गुड़ और बैड नहीं होता दिर जो जोई बिवीन बैड एंड वस्ट जैसे आपने राशन शॉप बाट दी अब पूरी एकॉनमी कुछ साल बात क्या हो जाएगी सब अरे सरकार दे रही हमें काम करने क्या जुरूत है तो फिर क्या होगा आपकी पूरा खराब हो जाएगा भारत में देखने मिलता है यार हम गरीबी हमारे स्टेटस है गरीबी हमारे सरकार से एक दो साल हमने मदद ली अब हम महनत करें आगे बढ़े या सरकार हमें प्रेजित करें ना अरे कौन अगली पार्टी कौन चुना अच्छा तुम हमें का दो के जल्दी बता है और हम तुम्हें फ्री एनाज देंगे फ्री बिजली फ्री पानी देंगे और यहां जो हमारे देश में पच्छीश शहर ऐसे हो करें जो खुद दिल्ली दूनियों को बताएगा पानी की अपलब दूनी करा पाया है तो करना से बड़ा डिजास्टर जो है वह हमारा वाटर की कमी होगी पर बांट रहे हैं और देखा देखी सब को चो रहा है केवल मास बना दोगे तो फिर जो तुम लोग कल्यान करना चाहरे हो जो हमारे गरीब लोग है तुम उनको दमिन कर दोगे तो बड़ा मुश्किल सवा लिजिसे राशन की दुकाने कहते हैं राशन शॉप कि सोचो अभी सोचने के लिए तुम्हें बताया है टाइप सफ अधनामिक्स लिखो अर्थविवस्था के प्रकार टाइप सफ अधनामिक्स लिखो पहला जो प्रकार हम देखते हैं on the basis of the development लिखो विकास की आधार पर हम अर्थविवस्था को कैसे परिभाशित करते हैं अब तुम्हें कुछ कुछ जवाब तुम्हें मिलने शुरू होंगे यहां पर on the basis of development विकास की आधार पर पहला एकॉनमी पहली होती है developing लिखो विकास सील जैसे भारत है developing economy एक्जाम में आया था इस बार दियान से प्री में अगर आपने paper पढ़ा होगा प्री का तो आपको मिल जाएगा इसमें तो विकास्ची लर्थ विवस्था किसे कहते हैं low per capita income यहां प्रतिवेक्टिया कम होती है लिखो प्रतिवेक्टिया कम होती है but potential to develop परन्तों विकास करने की संभावना होती है जैसे भारत प्रबल संभावना होती है यह चीजह बताती हैं कि भारत में potential काफी है ग्रो करने का और वो यह था कि हमें पोटेंशल जीडीपी भी कहा जाता है अगर आपने इस बार का कोश्चन देखा होगा तो पोटेंशल जीडीपी कहा जाता है यानि संभाव जो है वो सकल घरील उत्पाद तो इसका मतलब होता है कि अर्थफिवस्ता आज हमें भले ग्रेजी जानते हैं हमारे यहां IT टेक्नलोजी बहुत जादा जो है पेनेट्रेट कर रही है जबरदस तरीके से अंदर गाउं-गाउं भी पहुंच रही है भारत सरकार सब को डिजिटली कनेक्ट करना चाहती है तो यह बता रहा है कि जब यह चीजें थ्रशोल पर पहुं सभाव जीडीप किसे कहते हैं वर्ब दी मीन बाई-पोटेंशियल जीडीप सकलote है र्च्ट किसे कहते है कि संभाव जास तो संभाव नःथ के तो यह हो गया दूसरा जनांकी लाभांच मैंने आपको पढ़ाया था कि हम जो है सबसे यूथ आबादी में कोस्ट लाइन बाउंडरी है और हम जो है वह एक ऐसे देश के रूप में हैं जहां हमारे पास राष्ट का कोई धर्म नहीं आज पॉलिटी भी चुरू होगी आपकी रात में आड़ बजे तो वहां पर हमारा कोई धर्म नहीं है मलब हम धर्पनिन रिपेक्ष हैं हम सेकुलर क कंट्री हैं तो इससे क्या होता है हमारे पास सभी लोगों को एक साथ आगे बढ़ाने का हमारे पास संभावना है हमारे पास सोतंतर न्याइपाली का है हमारे पास जो है वो जुडिश्री है यह चीजें लोगों का विश्वास बढ़ाती है कि हमारे यहां लोग आ सकते हैं मैं अल्प उक्सित देश बेरी लो पर कयभपता इंकूम को नियोलन्ग ॉप्रतिवेक्टि आये बहुत ही नियून कि त्रश्च चाष पयंप कि यह समिर वेरी कुछ सेट्ड सोलर पावर रिसोर्स भी है हमारे पास वेरी लो पर कैपिटा इंकम प्रतिवेक्टिया बहुत कम नतीजा क्या होगा आपके पास अपने संसाधन खरीदने के पैसे नहीं है अब आपको कुछ कुछ समझ में आगा राश्ट जैसे अभी किसी बच्चन लिखा कि नीट के कॉटिंग दिस्टिबूट कर देंगे अब पूरा दो वक्त आपका इसी गुजर जाएगा कि दो वक्त का खाना मिल जाए मास अंगर एथियोपिया अफ्रीका अफ्रीका के जातर कंट्री इसी हालत में है एं थर्ड वन विक्सित देश हाई रियल पर कैपटा इंकम लिगो प्रतिवेक्टिया अतिधिक उच्च तो प प्रतिवेक्टिया प्रतिवेक्टिया अतिधिक उच्च पर एक्जामपल अमेरिका यूके उनाटेट किंग्डम सुजर लैंड यह सब हाँ इंकम कहां पर पाई जाती है मैं एक चक्र समझा दिया अगर उसको समझ चुके तो तो तुम्हें कोशन पूछने का मतलब ही नही होगा इंवेस्टमेंट तब होगा जब सेविंग होगा तो अब तो तुम्हें इस तरह के रेटन्ती वाले कोश्चन का जवाब ही नहीं तुम्हें सुनना है अब तो तुम कहते हैं सर आया लॉजिक एकॉनमी कहां क्या काम करें हमें सब कुछ पता है चलो नेक्स आज़ा अब दूसरा होता है जब हम कंट्री की एकनॉमिक ग्रोथ को देखते हैं था हम यह समझते हैं कि वहां का एकनॉमिक सिस्टम कैसा है पहले हमने देखा ऑन दे बेसिस आपर के अपटा इंकम बड़ अब और गहराई में जा रहे हैं कि एक इकनॉमिक बोलते हैं एको पुल्सरा और मेरे डिबीच मेरे पूरा फोकस रखो यह वजकि प्रशन सो कोई फायदा नहीं है मेरे डिवेच मेरे पूरा फोकस रखो बेना पहला कोशन कि हमें मौल ना डिलोगों कई लोगों ने कहा मौल्स, कई लोगों ने कहा जो है वह वह P Александ laugh किसी ने कहा लूँ तो लोज्प बहुत मुश्किल रू जाता है हमारे लिए ठीक है लिह लूँ वाले LAUGHS अंहीं हम jaarजवाद हुँ अडे मैं मॉल्स नहीं बनाओंगा छतम हो यार, मेरे लीए मं का मतलब पूजीबाद हो गया मैं कमुनिस्ट है में समाधिया भार मी में गए तुम्हारे मौल्स की ऐसी के यूर्स में मेरे सवहारा है जो सबसे पहले हैज्ट और विट् पर ύटिक में का रहा हूँ मालू मैं शिभात है करता हुब करता हुब अपनी चमताएं बढ़ाएं, मैं उनको फ्री में बढ़ा कुछ नहीं खिला सुमकर, I will go for the malls, मैं उनकी चमताएं बढ़ा दूगा, capabilities बढ़ा दूगा, मैं malls बनाओगा, मैं फ्री में उन्हें कुछ नहीं दूगा, जो तुम्हारा वो सवाल का जवाब था, वो यहां होगा, which type of political economics we are, समझे, हम किस तरह की, आपको बुलना जी सर, हम किस तरह की, जो है वो राजनीतिक अर्थ विवस्था हैं, अब समझ में आ, क्यो मैंने कहा था कि society, politics और economics कभी अलग नहीं हो सकते, चलिए, सबसे पहले आ ज होगत है, free market है, और इसने क्या रहा था, जब Adam Smith ने कहा था, कि जो है, इसे rational है, market is rational, बोला अनुपातिक है, जो छमतावान है, वो ले जाएगा, लेकिन भारत जैसे देशों में तुम्हें क्या समझ मैं, जो मैंने अभी तक पढ़ाया था, जब हम आजाद हुए, तो अंग 2% बच्चे का भी स्कूल नहीं गए, हमारी जो life expectancy थी, मातर 32 साल बची, हमारे पास per capita income इतनी कम हो गए, कि हम अपने बच्चों को पहले खिलाएं, पहले स्कूल बेजें, यही चोईज नहीं थी हमारे पास, तो अब क्या हुआ, यहाँ पर मामला खराब हो गया, तो capitalism हमेश बच्चे को convent school बेज रहा है, जब आई इसकी तहरी करने वो पहुंचता है, फरा टेदार अंग्रे जी बोलता है, अंग्रे जी के newspaper पढ़ रहा है, और तुम dictionary लेकर हिंदू में खोज रहा है, अरे यार इसका मतलब क्या होता है, what is the meaning of sophisticated, तो तुम जो है वो पीछे S, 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 ढूंट रहे होते हैं, sophisticated ढूंट रहे होते हैं, उत्ती दिर मों newspaper पढ़के निकल भी जाता है, so there is a difference in the capabilities, तो जब capabilities में, यानि की छमताओं में अंतर है, तो असमानता को जन्म देगा, एक होगा शाशक वर्ग, और एक होगा शमिक वर्ग हो जाएगा, तो एक हमेशा शाशन करेगा, उसके पास capabilities होगी, अब सरकारी स्कूल में सिक्षा का अंतर, और कॉन्वेंट स्कूल में सिक्षा का अंतर, बहुत बला अंतर है, तो तुम सोचो कि यह सर, मैं गया हूँ, तुम तो खाली पर रहे होगे, मैं गया हूँ, समिनार लेने के लिए, वहां के बच्चों में जब उत्सा भरा तो उन्होंने सोच नहीं नहीं तो मैक्सिम्म 90 बच्चों ने का, सर, हमारे घर में बोला जाता है, लड़कें बोला जाता है, कि वह होम साइंस कर लेना, ठीक है, साधी कर देंग, लड़कें बोला जाता है, कोई ग्रूप D का एक्जाम निकल जा, और संपूर्ण आर्थिक निरणे, सरकार दोरा लिये जाते हैं, जाता निरणे, सरकार दोरा लिये जाते हैं, जिससे केंद्रिय समस्याओं का समाध्धान हो सके, और तीसरा, जो हम लोगों को ने अपना आया था, Mixed Economy, जो गोर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों काम करते हैं government plus private sector यानि सरकार और निजी छेतर दोनों जो है वो यहां पर कारे करते हैं ठीक है तो इसको मिश्री तर्थवेशा करते हैं एक question लिखो तुम्हारे लिए question है एक debate है अक्सर मैं बच्चों से पूछता हूं तो जिन्हों ने हमारे उपर शाषन किया कि वो पूंजी वादी थे जो capitalist थे यानि हमारे पास पूरी संभावना थी कि हम capitalism को अपना लें 190 सालों तक और हमारे समाज में हमारे सरकारों में चां से परकाष नारायन और संभाइन वह समाजवादी सोचके लोग थे मेनन हो गया राज गौपालचारी हो गया यह सारे जौ वह समाजवादी सोचके थे तो इंडिया इक्नांच अब्स था घांचलिया कि पास पहला चांस था we can go for the capitalist economy 190 सालों तक वो सिस्टम आ रहे हैं चला we can go for the socialist economy नहरू बहुत ज़्यादा romance में थे अपने Soviet के साथ हम उसके साथ भी जा सकते थे but why we opted mixed economy हमने मिशे तरफ यह ता क्यों अपनाया तो अगर capable नहीं तो private sector भी तो था प्राइवेट सेक्टर निजी चेतर और सरकारी चेतर दोनों थे लिखिए कि इसका answer क्या हो सकता है यह question आया हुआ है interview में पूछा गया है और वर्तमान में भी इसको हम compare कर सकते हैं आज की समय में जो government की policy उसके साथ भी हम compare कर सकते हैं so this is the factor ठीक है तो यह हमारा second part रहा तो जब हम economy की problems को समझते हैं तो हम यह देखते हैं कि हमें किस तरह से उसको देखना है नजरिया क्या है हमारे पास तो यह जो segment है what to produce how to produce and for to whom to produce यह हमेशा समय के साथ बदलता रहता है वहाँ का समाज कैसा है याद रखिए का economy जो होती है वो समाज और राजनी तो दोनों का प्रतिवेंब होती है बड़ी खुबसूरत लाइन है यह इस समय हमारी समाज की जरूरते क्या है इस समय हमारी politics किस तरह की है political सोच किस तरह की इसलिए मैंने आपको बहुत ही यहां से question आपके दिमाग में आया है कोई भी चीज ना तो सही होगी और ना गलत होती है economics में कोई भी चीज सही और गलत नहीं होती है सिर्फ वो चीज समसामाइक होती है जो इतिहास में आज से 30 साल पहले सही था वो आज गलत है जो आज सही हो सकता है इतिहास उसको गलत साबित कर दे so it's a very changeable scenario economics इसलिए बहुत contemporary यानी समसामाइक हो जाता है आपको इसी नजरिये से सोचना और देखना है clear है क्या हमें इसके नुकसान भी रहा है mixed economy क्या दोहरा चेहरा काम का होता है इतिहास में तुम देखो के क्लाइब ने बंगाल में दोएच शासन रखा था और उसकी वज़े से बंगाल बरबाद हो गया जो समरदी के उचाईयों पे था वो बरबाद हो गया तो क्या dual nature जो होता है वो economy में नुकसान पहुंचाता है यह भी हमें सोचना पड़ेगा तो मैं medical science के बारे में थोड़ी भी knowledge होगी जो अच्छी दवाएं होती बड़ी कड़वी होती है ठीक है अगर मैं तुमसे प्यार से पुछकार पुछकार के बाते करता रहूं तो मैं डांटू नहीं और फैक्ट पढ़ाते रहूं बिटा देखिए बड़ी यहां से पढ़िए चली बिटा लिखिए GDP की इसमें कोस्ट कितनी है इसमें कितना बिटा इतने लोग हैं आपने फैक्ट पढ़ लिया फैक्ट पढ़ लिया लेकिन जब आप एक्जाम में गए और आपको जो है UPSC ने ऐसी तैसी कर दी फिर क्या करोगे तो आज कर भी लग जाने तो ठीक है मैंने आपको एक बार शायद ध्यान नहीं दिया आपने मैंने का था तीन लोग की बातों को जि अगर ये तीनों डांट भी देते हैं तो ये आशिरवात की रूप में लेना कि हाँ ये मेरे भले के लिए कभी भी तुम्हारा अहित नहीं चाहेंगे ठीक है सन्यासी मतलब वो जिसने अपनी जिन्दगी में दूसरों की भलाई के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया हो तो टीचर माता पिता और सन्यासी ये तीन अगर तुम्हें डांटे भी हैं कसके तो कभी भी इनका बुरा मत मानना ये समझना ये आशिरवात है तुम्हारे लिए बाकि तुम्हारी मर्जी अंदर तुम जैसे होगे संसार को तुम वैसे ही देखोगे